सबसे पहले जानते हैं कि चंदन है क्या और इसको इतना मूल्यवान क्यूं समझा जाता है देखिए चंदन एक खास तरह की सुगंधित लकडी है चंदन सेंटलिस कुल का पौधा है और इसकी सुगंध बेमिसाल होती है जैसे जैसे ये पौधा बढ़ता है वैसे वैसे इसके तनों में और जड़ों में सुगंधित तेल का अंश बढ़ने लगता है चंदन की लकडी का प्रियोग मूर्ती कला, साज सज्जा के सामान और सुगंधित पदार्थ बनाने में होता है मुख्यतह चंदन दो प्रकार का होता है लाल चंदन और सफेद चंदन दोनों का ही खूब प्रियोग किया जाता है चंदन अपने आप में दो कारणों से बहुत अनूठा है एक इसकी सुगंध और दूसरा चंदन को घिसने से जो लेप निकलता है वो भी बड़ा महत्वपूर माना जाता है अब ये जानते हैं कि चंदन का धार्मिक महत्व क्या है देखिए हिंदू धर्म में चंदन को अत्यंत पवित्र मानते हैं और पूजा के हर कार्य में चंदन की लकडी, चंदन का लेप और चंदन के इत्र का प्रियोग किया जाता है शिवलिंग पर भी चन्दन लगाने की या चन्दन से शिवलिंग का अभिशे करने की परंपरा भी पाई जाती है भगवान विश्नु और उनके अवतारों के लिए सफेद चन्दन का प्रियोग किया जाता है और गर्मियों के महीने में इनकी मूर्तियों पर इनके विग्रह पर सफेद चन्दन का लेप किया जाता है देवी की उपासना में मादुरगा, माकाली इनकी उपासना में लाल चन्दन का प्रियोग ज़ादा होता है बौद धर्म में चन्दन के प्रियोग से या चन्दन लगा करके ध्यान करने की परंपरा पाई जाती है जोतिश में ग्रहों की समस्या के समाधान के लिए भी चन्दन की लकडी का, चन्दन की सुगंध का और चन्दन के तिलक का प्रियोग किया जाता है आस्टो तक आप पर आपको मिलेगा भविश्य से जुड़े हर सवाल का जवाब डाउन्लोड कीजिए आस्टो तक आप और चिटकी में जुड़े इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलोजर से